एक सवाल पूछना चाहता हूं कि क्या रीजन है कि कुछ लोग बहुत ज्यादा बहुत जल्दी अमीर बन जाते हैं एंड कुछ लोग सालों साल एफर्ट्स डालने के बाद भी नहीं बन पाते? क्या रीजन है? दोस्तों ये वीडियो साधारण वीडियो मत समझना। इस वीडियो में जो मैं बातें बोल रहा हूं वो आपके दिल पे लगेगी, आपको थोड़ा परेशान भी करेगी, हो सकता है कुछ चीजें आपको अच्छी ना लगे, लेकिन ये सच्चाई है वो मैं बोल रहा हूं। दोस्तों जितने भी लोग अमीर बनना चाहते हैं ना, वो अमीर कभी नहीं बनेंगे, क्योंकि ये गलतियां वो बार बार कर रहे हैं। और कौन कौन सी गलतियां कर रहे हैं उसे समझते हैं इस वीडियो में। और मैं इस वीडियो में दो शब्दों का यूज करूंगा, rich and poor. Please don't take it personally. क्यों? क्योंकि मैं आपको पुअर नहीं कह रहा हूं, मैं पुअर माइंडसेट की बात कर रहा हूं। तो अगर आप ये दस गलतियां कर रहे हैं तो आप पुअर माइंडसेट के हैं, अगर आप ये दस गलतियां नहीं कर रहे हैं तो आप रिच माइंडसेट के हैं। So please don't mind. Let's learn about the first mistake. Before that, I want you to subscribe the YouTube channel now. Yes, go ahead and subscribe because ऐसे बहुत सारे प्यारे प्यारे वीडियोस आपको मिलेंगे। सबसे पहली गलती जो पुअर माइंडसेट वाले लोग करते हैं, they are busy complaining. Road अच्छी नहीं है, धूप बहुत ज्यादा है, खाना अच्छा नहीं बना है, घर छोटा है, कपड़े अच्छे नहीं है, अरे वो आदमी मेरे बारे में बात कर रहा था, वो अपने आप को क्या समझता है। ना सिर्फ पुअर माइंडसेट के व्यक्ति कंप्लेन करते हैं, वो दूसरों के बारे में भी बात करते हैं। उस रिलेटिव ने ये कहा, उस दोस्त ने ये कहा, उसने ऐसा कहा, उसने ऐसा सुना, उसने ऐसा किया। और ये जब भी दूसरों के साथ भी बैठते हैं तो इनकी बातों में कोई क्वालिटी कॉन्वर्सेशन कभी नहीं होता। ये गलती अगर आप में से कई लोग बार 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 कर रहे हैं तो मैं कहूंगा आप पुअर माइंडसेट के व्यक्ति हैं। रिच माइंडसेट में शिफ्ट होना पड़ेगा, क्योंकि रिच आदमी इसका ऑपोजिट करता है। रिच कंप्लेन नहीं करता, भले उसका कमरा कैसा भी हो, घर छोटा भी क्यों ना हो, वो सोचता मैं बिलियन कैसे कमाऊं, मैं करोड़ कैसे कमाऊं। उसी के लिए वो कंप्यूटर में बैठ के रिसर्च करता रहेगा, कुछ किताबों में खोजता रहेगा, कहीं जाएगा, कुछ सोचेगा। They are different people. They will not be able to spend time with average ordinary people. Is that true or not? दूसरी गलती जो कि पुअर माइंडसेट के लोग करते हैं वो है कंप्लेनिंग अबाउट रिच पीपल। अरे वो रिच आदमी हो गया, आजकल तो वो भी हमारे साथ उठता बैठता ही नहीं है, अरे भाई वो बड़ा आदमी हो गया है, अरे ये अ, अमीरों के बच्चे बिगड़े हुए होते हैं, अरे ये अमीरों के फालतू के शौक हैं, अपन तो फ्री में कहीं पे भी हैंडपंप का पानी पी लेते हैं, ये पचास रुपए की पानी की बॉटल लेके पानी पीते हैं। दोस्तों I know हैंडपंप का पानी भी शुद्ध होता है, एंड I know इसमें कोई बहुत बड़ी बात नहीं है कि पचास रुपए या सौ रुपए या पांच सौ रुपए का पानी खरीद के आप पी रहे हैं, इसमें कोई महारत की बात नहीं है। लेकिन why the hell are you talking about those people? क्या आप अपनी जिंदगी में इतने ज्यादा खाली हैं, इतने ज्यादा वेल्ले हैं कि आपको दूसरों के बारे में बात करनी पड़ रही है? I have no time to talk about anybody else. दोस्तों मैंने अपने आप को इस तरह से ट्रेन किया है कि मेरे पास आज की डेट में नहीं है समय किसी और के बारे में बात करने के लिए एक मिनट भी। कंप्लेन करना तो दूर, सोचने का भी समय नहीं है। क्यों? क्योंकि आपके लिए, आप अपनी ग्रोथ के लिए सुपर ऑब्सेस्ड हो जाइए। अगर आपने ये कर दिया ना तो आप रिच माइंडसेट के व्यक्ति हैं और आपको ग्रोथ मिलेगी अनलिमिटेड। तीसरी गलती पुअर माइंडसेट वाला जो बार बार करता है वो कहे अपॉर्चुनिटी उसके सामने होती है लेकिन वो डर जाता है, रिस्क नहीं ले पाता, फियर उसको बहुत ज्यादा होता है और वो अपॉर्चुनिटी को जाने देता है।
दोस्तों, अपॉर्चुनिटीज कई रूप में आती है। अपॉर्चुनिटी डजेंट मीन कि हाँ बड़ा एक्सपेंस करके रियल एस्टेट ही लेना है। कई बार छोटी अपॉर्चुनिटीज आती है, लेकिन ओवर थिंकिंग, डर, अरे मैं किसी से पूछूं, किसी से ओपिनियन लूं, और जो भी उसके आसपास ओपिनियन देने वाले लोग हैं वो भी बड़े एवरेज हैं, तो वो भी क्लियर नहीं है, ये भी क्लियर नहीं है। अपॉर्चुनिटी हमेशा आदमी छोड़ देता है अपनी वीकनेस के कारण। एंड हजारों अपॉर्चुनिटीज छोड़ते रहते हैं, छोड़ते रहते हैं, छोड़ते रहते हैं, फिर पूछते हैं मैं गरीब क्यों हूँ, मैं एवरेज क्यों हूँ, मेरे पास ज़्यादा पैसा क्यों नहीं आ रहा? क्योंकि तुम बेवकूफ़ हो, क्योंकि तुमने बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज को मिस कर दिया। छोटी छोटी अपॉर्चुनिटीज। भाई आज की डेट में यूट्यूब पे वीडियो बना क्यों रहा हूं मैं? आप में से कई लोग कहेंगे आप पैसा कमा रहे हो यूट्यूब के वीडियो बना के। यस, ऑब्वियसली मुझे यूट्यूब ने फेमस किया है, मुझे यूट्यूब ने पैसा दिया है, और ये आपके पास भी अवेलेबल है। ये अपॉर्चुनिटी आपके पास अगर अवेलेबल है तो आपके वीडियोस क्यों नहीं आ रहे, और आ रहे हैं तो कब से आएंगे? सब लोग कहेंगे सर सभी लोग यूट्यूबर थोड़ी बनते हैं। चलो कोई बात नहीं, ये तो एक अपॉर्चुनिटी की बात कर रहा हूं, ऐसी लाखों हैं। टैरो कार्ड सीखिए, न्यूमरोलॉजी सीखिए, वास्तु सीखिए, एस्ट्रोलॉजी सीखिए, आज पता नहीं क्या क्या सीख सकते हैं आप। आज फोटो एडिटिंग सीखिए, वीडियो एडिटिंग सीखिए, लाखों अपॉर्चुनिटी है। बट नहीं नहीं यार, वीडियो एडिटिंग इतना इजी थोड़ी है, अरे सेल्स करना इतना इजी थोड़ी है। एक्सक्यूज पे एक्सक्यूज, एक्सक्यूज पे एक्सक्यूज, एक्सक्यूज पे एक्सक्यूज देने में मास्टरी है पुअर माइंडसेट वाले लोगों की। पता है क्यों? क्योंकि अगली मिस्टेक वो बार बार करते हैं, वो है खुद पे यकीन ना करना, बाकी सब पे यकीन करना। एक पुअर माइंडसेट का व्यक्ति खुद पे यकीन कभी नहीं करता। उसको अगर कह दे ना देख भाई तेरी गारंटी है तू देख ले, अगर उसको कोई कह दे ना घर वाला कि भाई देख तेरे को लेना है रिस्क, तू रिस्पॉन्सिबल होगा, वो कभी रिस्क नहीं लेगा, क्योंकि उसको खुद पे यकीन नहीं है। लेकिन घर वाले कहेंगे अरे तू करना हम साथ हैं, तो वो ले लेगा। खुद पे यकीन बहुत कम होता है इनका, खुद के डिसीजन पे यकीन नहीं होता, खुद के माइंडसेट पे यकीन नहीं होता, खुद की एनर्जी पे यकीन नहीं होता। They don't know how to believe in themselves. इनके पास हमेशा ऐसा लगता है कि यार मेरे को कोई गारंटी दे दे, मैं सफल तो हो जाऊंगा लेकिन मैं कुछ भी कर लूंगा, लेकिन कोई गारंटी दे दे। इनको गारंटी चाहिए, हर चीज में गारंटी मांगते हैं ये। अरे मैं शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करूंगा बट कोई गारंटी दे दे कि मैं सफल हो जाऊंगा। अरे मैं इस चीज में काम करूंगा, कोई गारंटी दे दे कि मैं सफल हो जाऊंगा। गारंटी मांगते रहते हैं and because they want the guarantee they never succeed. दोस्तों इनको गारंटी इसलिए चाहिए होती है क्योंकि ये या तो पास्ट में रहते हैं या प्रेजेंट में रहते हैं। पास्ट में, अरे पास्ट में मेरा लॉस हो गया था, पास्ट में ये हो गया था, या फिर ये आज की सिचुएशन को देख रहे हैं, अरे आज मेरे पास पैसा नहीं है, अगर किसी ने गारंटी नहीं दी और मेरा पैसा डूब गया तो फिर क्या होगा। ये 90% नेगेटिव ही सोचेंगे। मैं इनसे हमेशा पूछता हूँ आपको ऐसा कैसे श्योरिटी है कि आपका पैसा डूबेगा? आपको ये श्योरिटी क्यों नहीं है कि आपका पैसा आगे बढ़ भी सकता है, आप, आप डबल भी कमा सकते हैं। और चलिए पैसे की बात, इन्वेस्टमेंट की बात तो इनसे करो ही मत। अगर इनको बोला जाए कि भाई पचास हज़ार का पर्सनैलिटी डेवलप करने का कोर्स भी कर लो, क्या गारंटी है? अरे मेरे भाई पर्सनैलिटी डेवलप हो गई, अगले पचास साल कितना खुश रह सकता है, अगले पचास साल ज़बरदस्त ज़िंदगी जी सकता है। नहीं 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 सर, गारंटी नहीं है ना, एंड गारंटी नहीं है, पता नहीं अभी मेरी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स हैं, अभी पचास हज़ार चले गए तो मैं पता नहीं क्या होगा। अरे भाई आज पचास हज़ार नहीं जाएंगे तो फ्यूचर में अगले दस साल, पंद्रह साल, बीस साल में क्या होगा ये तो सोच। सेम पर्सनैलिटी के साथ आप अरबों कमाना चाहते हो, नेवर विल हैपन। पता है आपको क्यों? क्योंकि दोस्तों आपको उतना ही मिलेगा जितनी आपकी पर्सनैलिटी अलाउ करेगी। जिस जो दस हज़ार कमा रहा है ना उसकी पर्सनैलिटी को देखो, जो दस लाख कमा रहा है उसकी पर्सनैलिटी को देखो। एंड फैक्ट है ये लाइफ का। दोस्तों अगली गलती जो पुअर माइंडसेट का व्यक्ति हमेशा बार बार करता है, उसको लगता है मैं सब कुछ जानता हूं, एंड उसी के कारण वो जो भी बोलते हैं वो मानते हैं कि वो सही है। जैसे कि एक पुअर माइंडसेट का व्यक्ति हर बार कहेगा यार मैं आगे नहीं बढ़ पा रहा क्योंकि मेरे पास पैसा नहीं है, और वो इस पे बिलीव करते हैं कि ये सच है, जबकि ये सच नहीं, ये बहुत बड़ा झूठ है। आपको पैसा क्यों चाहिए आगे बढ़ने के लिए? आपको आइडियाज चाहिए, आपको एनर्जी चाहिए, आपको आ, आपको उत्साह चाहिए। आज अगर आपको सेल्स जैसी स्किल आती है, एक रुपया नहीं चाहिए आपको। आज आपको यूट्यूब पे बात करना आता है, या कम्युनिकेशन करना आता है, या Public Speaking आता है, स्टेज से बात करना आता है, यू डोंट नीड मनी. अगर आपको आज एंकरिंग आती है, आपको आज गाना गाना आता है, या आप वॉइस ओवर आर्टिस्ट हैं, या आपको वीडियो एडिटिंग आती है, you don't need much money. आप छोटे से पैसे से बहुत बड़ा एम्पायर क्रिएट कर सकते हैं। आपको मनी नहीं, आपको थिंकिंग चाहिए। और इन लोगों को जो भी इनके थिंकिंग पैटर्न है, इनको लगता है ये हंड्रेड परसेंट सही है और इसमें कोई बदलाव नहीं हो सकता, बल्कि ये सारे थिंकिंग पैटर्न्स जो आप अपने आप को बोल रहे हैं वो गलत हैं। आप कह रहे हैं नहीं आ, बहुत मुश्किल है मेरी ज़िंदगी। आपकी ज़िंदगी मुश्किल नहीं है। लाखों लोगों को, उन लोगों को देखो जिनकी ज़िंदगी एक्सट्रीमली मुश्किल थी और उसके बावजूद भी उन्होंने बहुत कुछ किया। आपकी ज़िंदगी मुश्किल नहीं है। आप जैसे भी हो ना, बहुत अच्छी कंडीशन में हो। बिलीव इन दिस. एक और गलती जो कि पुअर माइंडसेट का व्यक्ति करता है, आई विश करोड़ आ जाए, आई विश दस करोड़ आ जाए। वो विश करते रहते हैं लेकिन काम नहीं करते, एक्शन नहीं लेते। वो सोचते रहते हैं करोड़ आए, करोड़ आए, करोड़ आए। एक्शन लेने को बोल दो ना, नहीं होगा। उनको बोलो सुबह जल्दी उठना, नहीं होगा। मेडिटेशन करो, नहीं होगा। अच्छा किताबें पढ़ो, नहीं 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 सर बड़ा मुश्किल है, नींद आती है सर। अच्छा training अटेंड करो, नहीं सर महंगी होती है, कोई फ्री में सिखा देना। इनको दया की एक्सपेक्टेशन है, इनको एक्सपेक्टेशन है कि बस मैं सोचूं और चीज़ें होने लग जाएं। You know what, internet पे 90% वीडियोज आज की डेट में वो चल रहे हैं जहां कोई शॉर्टकट बताए जा रहे हैं। तुम घड़ी का ये डायल चेंज कर लो तुम्हारी ग्रोथ हो जाएगी, तुम ये नंबर चेंज कर लो तुम्हारी ग्रोथ हो जाएगी, तुम ये वास्तु चेंज कर लो तुम्हारी ये ग्रोथ हो जाएगी। और आदमी ये सारी चीज़ें फटाफट करता है। क्यों? क्योंकि आदमी को लगता है बस ये करके ही ग्रोथ हो जाए। अरे भाई थिंकिंग जब तक चेंज नहीं करेगा तो तब तक सब कर ले, छोटा मोटा तेरा आगे पीछे जरूर हो जाएगा कि जहां तू दस हज़ार कमा रहा है, पंद्रह हज़ार कमाने लग जाएगा, पचास हज़ार कमा रहा है, सत्तर हज़ार, लेकिन तुझे अगर वेल्थ क्रिएट करनी है तो you will have to shift your patterns of thinking, behaviour and everything. Last दो मिस्टेक्स जो कि ये बार बार करते हैं, एक, दिन रात एंटरटेनमेंट में घुसे रहना।
टीवी देखना है, रील्स देखना है, गॉसिप्स करनी है, नेगेटिव सोचना है, चिंता करनी है, ये सभी एंटरटेनमेंट के फॉर्मेट है, अपने आप को बिजी रखने के फॉर्मेट है। ये वो वाली बिजीनेस है जो या तो दुख देगी या सुख देगी, लेकिन बिजी रख के टाइम को किल कर देगी, फायदा नहीं देगी। एंड ये लोग इन्हीं चीज़ों में उलझे रहते हैं, घुसे रहते हैं। एंड आखिरी सबसे बड़ी मिस्टेक ये बार बार जो करते हैं, अपने जीवन की, अपने एक्शंस की, अपने एक्शंस के कारण हुए रिजल्ट्स की कभी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं लेते। मेरे पास कई लोग आते हैं, सर मेरे को सीखना है, आइए सीखिए, कोर्स कर लेते हैं। सर आपका कोर्स किया लेकिन अभी भी रिजल्ट तो नहीं आ रहा मेरे को। अरे रिजल्ट कोर्स करने से नहीं आता, इंप्लीमेंटेशन कितना किया, मेहनत कितनी की, एक घंटा Public Speaking सीखा तो बैक एंड में दस घंटे, बीस घंटे, पचास घंटे प्रैक्टिस की क्या, एक घंटा मुझसे सीखा, बैक एंड में दो चार पांच वीडियोज और देखे क्या, क्या उस बात को पूरी तरह समझ पाए? सिर्फ आप आके सेशन में बैठ गए और आप कहते हो बस उसी से आपकी ज़िंदगी बदल जाए, it is not going to happen. दोस्तों ये छोटी छोटी कुछ गलतियां हैं जो कि हर पुअर माइंडसेट का व्यक्ति करता है। अगर आपको रिच बनना है तो इनका ऑपोजिट करना होगा, अपने एक्शंस की रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी होगी, ताबड़तोड़ एक्शंस लेने होंगे, रिस्क लेना होगा, बड़ा सोचना होगा, इन्वेस्ट करना होगा, फाइनेंशियल आईक्यू को बढ़ाना होगा। ये सारी चीज़ें आप करोगे तो आप रिच बन जाओगे। God bless you everyone. Channel को सब्सक्राइब कर लें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ ये वीडियो शेयर करें and look forward to see you in the next video. Thank you, bye bye.